प्लस कौन कौन सी जॉब्स अविलेबल है अगर आपने fashion designing का diploma या degree courses करा है प्लस top recruiter कौन से हैं जो कि आपको नौकरियां देंगे fashion designing industry में चलिए discussion करेंगे सबसे पहले benefits के बार में देखिए fashion designing industry से related पहले ही मैं 3-4 वीडियो आपके बना चुका हूँ description में link मिल जाएगा how to choose your career का वहां पर आपको 3-4 वीडियो इसी field से related मिल जाएगे सबसे पहले discuss करेंगे fashion designing industry में देखिए मैंने पहले के वीडियो में आपको बता है वाई कि fashion designing industry में entry लेने की जो eligibility है वे 12th के बाद है आप 12th के बाद diploma courses और degree courses वगरा कर सकते हैं चाहे तो आप specifically BDS कर सकते हैं bachelor in designing या फिर आप BSC के courses के थुरू आप specialization में fashion designing चूज करकर भी आप अपना career को आगे बढ़ा सकते हैं या फिर आप BA के थुरू भी fashion designing industry में entry ले सकते हैं चलिए सबसे पहले benefits की बात करेंगे be your own boss जी हाँ अगर अपने fashion designing industry में अपना career बनानी के सोची है अगर आपने diploma courses कर लिया degree courses कर लिया और अच्छा खासा किसी designer के अंडर में work करकर अगर experience ले लिया तो आप खुद का business छोटे level पे start कर सकते हैं और खुद का बूटिक वगएर आप खोल सकते हैं और as a consultant as a designer work कर सकते हैं जहां पर आप दूसरों के project लेंगे दूसरों के project लेकर आप काम कर सकते हैं या खुद का प्रोटिंग वगएरा बनाके आप market भी कर सकते हैं और लोगों को आप पहना हुआ देखते हैं तो अलगी खुशी होती है इसकी तो fun और creativity का बहुत जादे scope है इसमें right follow your passion जी हाँ अगर आपको बच्पन से शौक था designing का sketching का fashion से related आप बहुत ही excited थे तो अगर आप इसी field में बोलते हैं कि passion को profession बनाना सबसे जादा fulfillment वाली बात है life में right अगर आप जब अपने passion को profession बना देते हैं तो इससे बढ़िया कोई चीज नह है right तो आप कभी भी काम की तरह अपने काम को नहीं देखेंगे आपके लिए वो hobby अपना passion होगा yes or no चलिए earn good money बहुत अच्छा खासा money है पैसे है salary है अगर आप किसी designer के underway work करते हो तो भी अच्छा खासा पैसा है अगर खुद का business कोलते हो तब तो बहुत ही जादा पैसा ह है तो पैसे के चिंता नहीं है बस requirement है time की आपको expertise हासिल करने की क्योंकि जितनी expertise आपको जितने expert आप अपनी field के बनोगे उतनी जादा recognition आपको fashion market में होगी उसी वजह से आपको project मिलेंगे अच्छी जगे काम करने का मौका मिलेगा yes or no चलिए travel का बहुत मौका मिलेगा आप आपको अलग अलग जगे travel करके fashion shows का हिसा बन सकते हैं या दूसरों को advice कर सकते हैं कैसे कबड़े पहने क्या नहीं पहने तो celebrity अगर आप stylish बन जाते हैं तो आपको celebrities जहां-जहां tour करेंगे उनके साथ जाने का मौका मिलेगा तो traveling वगेरा बहुत करनी पड़ेगी ये अच्छ मिलेंगे जहां पर आपको अपनी creativity, skill और talent दिखाने का मौका मिलेगा नेक्स्ट है networking देगे fashion designing industry में networking बनाना जरूरी भी है और अगर आपको succeed होना है तो आपको अपने जो competitors हैं जो भी अपने आप जिनकी भी respect करते हैं fashion designing industry में उनके साथ collaborate होकर उनसे सीख कर आपको काम करना पड़ेगा तो networking अच्छी होना जरूरी भी है और fashion designing industry में जैसे ही आप एक दर्जा हासिल कर लेते हैं experience लेते हैं तो आपके अच्छी खासी media industry में fashion industry में Bollywood में Hollywood में अच्छी खासी आपकी क्या हो जाती है recognition हो जाती है हो रहा बच्छो clear तो यह है benefits of fashion designing हो रहा बच्छो clear दे education के थू ही graduation के बाद ही उन्होंने specific पढ़ाई करके ही अपनी fashion designing industry में कदब रखे थे देखिए Manish Manotra है, Rohit Bell है और Sabya Sachi Mukherji है जो की इंडिया के topmost fashion designer है जो की globally भी बहुत अच्छा नाम कर रहे है राइट चलिए अब discuss करते हैं fashion designing industry में आप कौन-कौन से job कर सकते हैं अगर आपने diploma certificate या फिर degree course करा है fashion designing में देखिए fashion designer आप बन सकते हैं fashion marketer आप बन सकते हैं अपने product को य आपके brand या फिर आप जो prescribe करते हैं आप जो suggest करते हैं वो brand लोग पहनना पसंद करते हैं fashion concept manager आप बन सकते हैं जी हां आप concept suggest कर सकते हैं लोगों को या फिर fashion shows वगेरा में आपको बुलाया जाता है वहां का arrangement वगेरा देखने के लिए then you have a quality controller quality in relation to the attire that the models are wearing हो सकता है या फिर खुदी अपने जो भी आप suggest कर रहे हैं लोगों को उसके quality से related जो भी technicality होगी आप उसके expert बन सकते हैं fashion consultant बन सकते हैं अपनी consultancy services provide करा सकते हैं media houses को celebrities को जो बड़े-बड़े models होते हैं या फिर जो eminent personalities होती है आप उनको right then you have a personal stylist बन सकते हैं किसी भी celebrity वगेरा के किसी भी influencer क् personal stylist भी बन सकते हैं then you have a fashion coordinator आप इसकी भी job कर सकते हैं fashion shows वगेरा coordinate करना और fashion show organizers की भी job कर सकते हैं मतलब सिर्फ आपको entry लेने की जरुवत है धीरे-धीरे आपको कौन-कौन सी profile में work करना है वो धीरे-धीरे आपको खुद ही realize होने लग जाएगा अब brands की बात करें top recruiters कौन से अगर आपने अच्छी जगे से अपने diploma certificate या degree courses करते हैं तो आपका अच्छी अच्छी companies में multinational companies में या Indian companies भी जो की fashion shows वगरा organize कराती है या designers की उनको requirement होती है तो उन companies में भी आप work कर सकते हैं जिसे की रेमंट्स हो गई, right, लिवाइस हो गया, पेंटलोन हो गया, spiker हो गया, पियर, ग्लोबल हो गया, lifestyle हो गया और shopper stop हो गया, ये topmost fashion designer companies हैं योगी globally recognized है, इंडिया में तो famous है ही, पूरे globally recognized ये fashion designing industries हैं जिन में आप work कर सकते हैं, simple सी बात वोई है कि अच्छी जगह से आपको certificate, diploma या certificate या degree courses आप कर सकते हैं और उनके बाद इन profile में आप work कर सकते हैं, इन top recruiters के साथ आप जुड़ सकते हैं, मैंने benefits आपको बताई दिये हैं कि बहुत सारे benefits हैं अगर आप fashion designing industry में अपना career बनाते हैं, दो-तीन video मैंने specifically पहल diploma प्लस certificate courses आप कर सकते हैं अगर आपको fashion designing industry में career बनाना है, चाहे वो 12 के बाद हो, graduation के बाद हो या फिर post graduation level पे हो, सारी details मैंने दीती, पिछला video जो मैं fashion designing के उपर था, उसमें मैंने आपको अलग-अलग तरीके से benefits बताए थे, कि fashion designing industry में आगर आते हैं, प्लस ये बताया था specifically कि कौन से बच्चों के लिए है fashion designing क्योंकि हमें confusion रहता है 12 के बाद graduation कि fashion designing industry हमारे लिए है या नहीं है, तो वहाँ पर मैंने वो doubt clear कर रहा था, कि आपमें कौन-कौन सी qualities होने ही चाहिए अगर आपको fashion industry में कदम रखना है, तो वो video भी check out करना मत भूलिएगा, तो आज का video यहीं पर end करते हैं, I hope so, आपको idea मिला होगा कि क्या के benefits हैं, क्या के scope है, और top recruiters कौन से है, fashion designing industry के, I hope so, मिरी effort पसंद आए होगी, चलिए, मिलेंगे next video पर किसी और interesting copy के साथ, जब तो पढ़ते रहिए, महनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा, thank you so much.